कपास के दाम में गिरावट के चलते कपास की खेती करने वाले किसानों को पर्याप्त फायदा नहीं मिल पा रहा है। वैसे देखा जाए तो कपास एक कमर्शियल फसल है। अगर इसकी अच्छी खेती हो तो किसानों को बम्पर मुनाफा हो सकता है, लेकिन किसानों को फायदा तभी होगा जब बाजार में किसानों की उपज का अच्छा दाम मिलेगा। दरअसल कपास की खेती सबसे अधिक महाराष्ट्र एवं मध्य प्रदेश में होती है। महाराष्ट्र में अभी विधानसभा चुनाव होना है, यही कारण है कि चुनाव के पहले कपास के भाव को लेकर राजनीति गर्मा गई है। हालांकि इसके पूर्व ही किसान कपास के भाव को लेकर सरकार से कपास के आयात पर प्रतिबंध लगाने की लगातार मांग कर रहे हैं। कपास उत्पादन के मामले में महाराष्ट्र देश में दूसरे स्थान पर है। महाराष्ट्र के 40 लाख से अधिक किसान कपास की खेती करते हैं। महाराष्ट्र में 20 नवंबर को होने वाले विधानसभा चुनाव से पहले किसानों के मुद्दों पर राजनीति गरमाई हुई है। प्रदेश कांग्रेस के अध्यक्ष नाना पटोले ने केंद्र सरकार से कपास के आयात पर प्रतिबंध लगाने का आग्रह किया है। उन्होंने दावा किया कि इससे किसान प्रभावित हो रहे हैं। उन्होंने मांग की कि कपास की खरीद सात हजार एक सौ बाईस रुपये के न्यूनतम समर्थन मूल्य पर की जा। कांग्रेस नेता ने कपास के भाव को लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को पत्र लिखा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को लिखे पत्र में पटोले ने कहा कि कपास उत्पादन के मामले में महाराष्ट्र देश में दूसरे स्थान पर है। महाराष्ट्र के 40 लाख से अधिक किसान कपास की खेती करते हैं। उन्होंने कहा, राज्य में पर्याप्त कपास उत्पादन के बावजूद 22 लाख गांठ कपास के आयात की खबरें हैं। इससे स्थानीय स्तर पर कपास की कीमतों में भारी गिरावट की संभावना है। इसका नुकसान किसानों को उठाना पड़ेगा। सरकार इसलिए तत्काल आदेश पारित करते हुए कपास के आयात पर प्रतिबंध लगा। कपास की कीमत 6,500 से 6,600 रुपये प्रति क्विंटल के बीच है, जो 7,122 रुपये के न्यूनतम समर्थन मूल्य से कम है। कांग्रेस नेता ने दावा किया कि बाजार में कम कीमत के कारण किसान अपनी कपास बेचने से बच रहे हैं। उन्होंने कहा कि कपास का स्टॉक किसानों के साथ साथ सीसीआई के पास भी है। पटोले ने कहा कि जब देश में पहले से ही इतना बड़ा स्टॉक है तो कपास का आयात करने से कपास बाजार ध्वस्त हो जाएगा, जिससे किसानों पर काफी असर पड़ेगा और केवल व्यापारियों को फायदा होगा। महाराष्ट्र में कपास किसान पहले से ही कम कीमतों, कृषि उपकरण पर 12 से 18 percent goods and services tax और बेमौसम बारिश के कारण मुश्किलों का सामना कर रहे हैं। कांग्रेस नेता ने दावा किया कि प्रतिकूल मौसम ने इस साल 19 लाख हेक्टेयर में कपास को नुकसान पहुंचाया है और केंद्र सरकार द्वारा घोषित मुआवजे की राशि केवल कागजों तक ही सीमित है। पटोले ने आगे कहा कि प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना किसानों के बजाय बीमा कंपनियों को फायदा पहुंचाती है। भारतीय कपास निगम सीसीआई के पास भी कपास का बड़ा स्टॉक है। कांग्रेस नेता ने कहा कि किसानों के कल्याण को ध्यान में रखते हुए केंद्र को कपास के आयात पर तत्काल प्रतिबंध लगाना चाहिए और सीसीआई को गारंटी वाले मूल्य पर कपास खरीदने का निर्देश देना चाहिए, ताकि स्थानीय कृषकों को कपास बेचने पर उचित दाम मिले एवं फायदा। Bureau report, market times TV.